आप सभी को जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तो आज फिर सुनाते हैं लड्डू गोपाल की एक satya ghatna, जिसको सुनकर आपके दिल में भी लड्डू गोपाल के प्रति श्रद्धा, भक्ति भाव और बढ़ जाएगा। और जिनको लड्डू गोपाल की अनुभूति नहीं हुई है या कि वो समझते हैं कि लड्डू गोपाल कोई अनुभूति नहीं कराते, हम तो इतने दिनों से रखे हुए हैं, हमारे घर में लड्डू गोपाल हैं, हम सेवा भी कर रहे हैं लेकिन हमें तो कोई अनुभूति नहीं होती। तो ये जो सब आप लोग बता रहे हो, ये सत्य घटनाएं बताते हो, अनुभूतियाँ बना बताते हो या चमत्कार बताते हो लड्डू गोपाल बांकेबिहारी के, ये सत्य नहीं है, ये अपने मन से बोलते हो। ऐसे बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको ये बात मन में आती होगी कि हमारे घर में तो वर्षों से है लेकिन हमें तो आज तक नहीं हुआ, हमारे लड्डू गोपाल तो कभी ऐसे नहीं करते। तो ये सब करने के लिए उनसे भी तो इतना ऐसा रिश्ता भी तो होना चाहिए ना हमारा, इतना प्रेम भी तो होना चाहिए, इतना भाव भी तो होना चाहिए। जब हम कहते हैं ठाकुर जी जो है ना, हमारे लड्डू गोपाल जो है, उनको कोई कुछ भी नहीं चाहिए, उनको सिर्फ भाव चाहिए आपके। ये ज़रूरी नहीं ना वो मांगते हैं कि हमें रोज़ मिठाई का भोग लगाओ या कि हमें खूब भरे रहो हमारे पास फल फूल मेवा मिष्ठान, उनको ये सब कुछ की ज़रूरत नहीं होती। बस उनको भाव दो, भाव के साथ आप जिस चीज़ का भी भोग लगाओगे, अगर आप भाव के साथ मिश्री भी रख दोगे ना तो वो भी वो स्वीकार कर लेते हैं। लेकिन ये सब चीज़ के लिए जब आपको अनुभूति होंगी और तब आपको ये अनुभूतियाँ होती हैं जब हमारा जो मन है वो निश्चल हो, निष्कपट हो और उनके प्रति भाव हो, श्रद्धा हो, आपकी भक्ति हो, तब लड्डू गोपाल भी आपको अनुभूतियाँ कराने लगते हैं। ये satya ghatna मेरे साथ शेयर की है कानपुर से पूजा जी। तो पूजा जी बताती हैं कि उनके घर में उनके सास ससुर, हस्बैंड वाइफ और उनके दो बच्चे हैं और उनके घर में एक प्यारे से लड्डू गोपाल हैं जिनकी सब लोग मिलके बहुत ही अच्छे से सेवा करते हैं। ऐसा नहीं कि सिर्फ पूजा जी ही कर रही हैं या कि उनकी सास ही करती हैं, बिल्कुल नहीं, सब मिलके करते हैं। और पूजा करते करते इनको बहुत साल हो गए हैं, कई वर्षों से इनके घर में ये जो लड्डू गोपाल हैं वो पूजित हैं। मतलब इनके जो हस्बैंड हैं ये छोटे थे तभी इनकी सासू माँ ये लड्डू गोपाल ये लेके आई थी, मतलब सास ससुर किसी तीर्थ में गए थे और वहाँ से लेके आए थे, तब से ये पूजित हैं उनके घर में लड्डू गोपाल। और पूजा जी बताती हैं कि ये बहुत अनुभूतियाँ कराते हैं। पहले कहती हैं कि पहले मैं इनकी पूजा नहीं करती थी, मतलब हमेशा मम्मी ही करती थी तो वही करती थी मैं, कभी का जैसे उनको भोग देना या कि कुछ जब मम्मी कर नहीं पा रही हैं, कहीं चली गई हैं, तब मैं उनकी सेवा कर लेती थी। मतलब जैसे अभी मैं करती हूँ रेगुलर की बिना लड्डू गोपाल की सेवा के मैं रह नहीं पाती, ऐसा मेरे साथ नहीं था पहले। तो अब क्या होता है कि मतलब इस वजह से करने लगी क्योंकि अब इनकी जो सासू माँ है वो बुज़ुर्ग होने लगी, अब इनसे उतना हो भी नहीं पाता और अब वो कर नहीं पाती हैं अपने स्वास्थ्य की वजह से, बैठा नहीं जाता इतनी देर तक और ठंड के टाइम पे नहाया भी नहीं जाता क्योंकि बहुत बुज़ुर्ग हो गई हैं, इस वजह से अब ये ही करती हैं। तो जब पूजा करने लगी तो इनको अनुभूतियाँ भी होने लगी और ये जो पूजा जी हैं ना बहुत अच्छी हैं, स्वभाव से बहुत ही अच्छा नेचर है और बताती हैं कि इनकी जो सास और बहू का ये जो रिश्ता है ये भी बहुत प्यारा है। हम कहते हैं कि हमारे मोहल्ले पड़ोस वाले जो हमें पहली बार भी अगर कभी कोई रिश्तेदार आए या मोहल्ले पड़ोस वाले भी कहते हैं कि आ, मतलब जोड़ी हो सास बहू की तो ऐसी ही हो, और हमारे रिश्तेदार भी कहते हैं कि हमेशा ऐसे ही रिश्ता मतलब सास बहू का रहना चाहिए, मतलब एक दूसरे को ये बताते हैं कि रिश्ता हो तो ऐसा हो, इतना प्यारा रिश्ता है, बहुत अच्छे। और ये प्यारा रिश्ता तब होता है जब हम एक दूसरे की बातों को, एक दूसरे की भावनाओं को समझते हैं, ये रिश्ता तभी ऐसे बनता है, मतलब दोनों की समझदारी से। किसी एक अगर सास अच्छी है और बहू अच्छी नहीं है, कि बहू अच्छी है सास अच्छी नहीं है, तब भी ये नहीं होता। जब तक दोनों में बॉन्डिंग नहीं होगी, जब तक दोनों के विचार नहीं मिलेंगे, समझदारी नहीं होगी, तब तक ये रिश्ता भी किसी एक की गलती से नहीं होता है, दोनों की ही गलतियाँ होती हैं तभी ये रिश्ते जो हैं वो बिगड़ते हैं। हमेशा एक दूसरे को समझना चाहिए। ये मतलब जब अच्छे से रहेंगे, प्यार से रहेंगे तो हमारे घर में ना सुख समृद्धि उन्नति भी होती है। और जब कलह के द्वारा रहेंगे, लड़ाई झगड़े करते, तो फिर वो बरकत भी नहीं होती है हमारे घर में। तो हमेशा यही कोशिश करिए कि अपने घर में सुख शांति बना के रखिए, तभी अच्छा है घर के लिए, परिवार के लिए, आपके लिए, सबके लिए। तो पूजा जी बताती हैं कि हम लोग बहुत ही अच्छे से रहते हैं। एक बार क्या होता है कि जैसे ये पूजा करके चली जाएं और भोग लगा दें, और फिर बाद में इनको कभी-कभी ऐसा लगता था कि जैसे आज इनको ये पसंद नहीं आया, जैसे कुछ भोग लगाई, जैसे खीर का ही भोग लगाई, अब दो बार से ये खीर खा रहे हैं तो अब इनकी इच्छा है कि मैं ये खीर नहीं खाऊंगा, मैं दूसरी खाऊंगा। तो क्या करेंगे कि उस खीर में कहीं कुछ हो जाएगा, कहीं कुछ हो जाएगा। मतलब ऐसे नहीं है कि लड्डू गोपाल अनुभूति कराते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो चतुर्भुज रूप में प्रकट हो जाएंगे और कहेंगे कि पूजा मुझे आज ये खीर नहीं खाना है, मुझे साबूदाना की खीर बनाओ या सेवई बनाओ, ऐसे नहीं बोलते हैं। वो ऐसे मतलब ऐसे कर देते हैं कि ये अंदर से ऐसे पता चल जाता है कि आज इनको खाना नहीं है, या तो खीर में कुछ ऐसा मिल जाएगा, कुछ गिर जाएगा तो फिर हमें उसका भो हम भोग कैसे लगाएंगे। या तो कभी-कभी क्या होता है कि वहीं उनकी जो गिलास रहती है पानी वाली, कभी वो पानी गिर जाता है खीर में। कभी ऐसा होता है कि सब कुछ बहुत अच्छे साफ़ सुथरा सफाई से सब कुछ खीर निकाल रहे हैं और निकाल भी लिए उनके पास लेके जाते हैं, पता नहीं कैसे उसमें बाल दिख जाता है। तो ऐसी चीज़ें होती हैं जिस बात से हमें इस ये पता चल जाता है कि आज इनको ये स्वीकार नहीं करना, चाहे वो खीर हो या कोई भी प्रसाद जो हम उनके लिए बनाते हैं, वो चीज़ में भोग लगाओ और वो इस तरीके से हो जाता है ना, तो ये हमें पता चल जाता है कि आज इनको ये नहीं खाना है। फिर हम उस चीज़ का भोग नहीं लगाते हैं कुछ दिन, फिर बदल बदल के, मतलब मेरे जो ठाकुर जी हैं, मेरे जो लड्डू गोपाल हैं, उनको कोई एक पर्टिकुलर एक चीज़ नहीं कि आप वही वही खिला रहे हो, वही वही खिला रहे हो, ऐसा नहीं है। उनको बदल बदल के चाहिए। जैसे हम लोग कभी भी एक ही एक चीज़ खा खा के बोर हो जाते हैं ना, वैसे ही वो भी होते हैं, क्योंकि वो भी तो एक छोटे से बच्चे ही हैं। तो ऐसे ही भाव से पूजा भी अपने लड्डू गोपाल की सेवा किया करती थी। एक बार क्या होता है, बताती हैं कि वो उनके परिवार में आ, मतलब किसी की शादी थी, तो शादी में इनको जाना था और सब लोग जा नहीं सकते क्योंकि मम्मी की तबीयत ठीक नहीं रहती है, वो ज़्यादा चल नहीं पाती और थोड़ी दूर की शादी थी, मतलब अगर सुबह जाओ तो रात तक ही आ पाओगे ऐसे। तो उनकी मम्मी जो जो सासू माँ होती हैं वो कह देती हैं कि बेटा तुम ही लोग चले जाओ, मैं घर में आराम से रह लूँगी। तो ये सुबह की पूरी तैयारी करके, मतलब सुबह का खाना बना के और शाम के लिए भी इनके लिए, मतलब अपने मम्मी पापा सास ससुर के लिए रख जाती हैं कि क्या पता वहाँ से कितनी देर तक वापस आ, क्योंकि शादी में जाना है तो शादी तो हमेशा शाम को ही, रात को ही होती है, तो वहाँ से लौटने लौटने में कितना टाइम लग जाता है। तो इस हिसाब से वो सब कुछ रख के जाती हैं और लड्डू गोपाल के लिए भी आ, क्या करती हैं कि बना तो जाती हैं, लेकिन ये सासू माँ से कहना भूल जाती हैं। अब ये तैयार होने लगती हैं, सब कुछ सब बना जाती हैं और कहती हैं कि मम्मी आप लोग शाम को, अभी दोपहर का तो दे के जाती हैं, मतलब नाश्ता वास्ता करा के जाती हैं सब कुछ, और कह देती हैं कि मैंने खाना बना लिया है, जब भी आप दोपहर में भोग लगाएंगे, मतलब अपने लिए वो करेंगे तो पहले लड्डू गोपाल को लगा दीजिएगा, फिर आप खा लीजिएगा, ऐसे करके और फिर चली जाती हैं। अब ये हस्बैंड वाइफ और इनके दोनों बच्चे <clears throat> अब ये वहाँ चली तो जाती हैं। अब होने लगती है सुबह से, मतलब निकले निकले, लेकिन वहाँ पहुँचते हैं लोग दोपहर में लंच के टाइम पे। फिर वहाँ लंच करती हैं, एक बार फ़ोन कर लेती हैं अपनी सासू माँ को कि माँ आपने भोग लगा दिया, आपने खाना खा लिया, तो वो कहती हैं कि हाँ बेटा खा लिया, ऐसे करके। अब क्या होता है दोपहर में लंच, ये मतलब दोपहर का भोजन ये लोग भी कर लेते हैं। अब शाम की शादी के लिए तो आए ही थे, क्लोज़ रिश्तेदार की शादी थी, किसी ससुराल पक्ष में ही, तो उनके यहाँ आए हुए थे।
<clears throat> अब क्या होता है, शाम की शादी की तैयारी होने लगती है, बारात आने वाली होती है, लेकिन ये कहती हैं कि अपने हस्बैंड से कहती हैं कि जल्दी चलते हैं, मम्मी भी अकेली हैं और लड्डू गोपाल को भी छोड़ के आई हूँ और क्या पता मम्मी उठ पाती हैं नहीं उठ पाती हैं, क्योंकि शाम का टाइम है और वही है ना, बड़े बुज़ुर्ग एक बार अगर बिस्तर में चले गए तो उनका उठना थोड़ी मुश्किल हो जाता है, क्या पता कर पाती हैं नहीं कर पाती। ये सोच के तो वो कहते हैं कि अरे अब इतनी टाइम तक रुके हैं तो अब शादी थोड़ी सा हो जाए, जयमाल हो जाए फिर चलते हैं। जयमाल होते होते उनको बहुत टाइम हो जाता है। मतलब इन लोगों को ये था कि आठ साढ़े आठ बजे तक अपने घर आ जाएंगे, लेकिन साढ़े आठ बजे तो जयमाल ही शुरू हुआ और आ, अब जब जयमाल हो जाएगा तब फिर बाद में आएंगे। फ़ोटो वोटो का तो जो सिस्टम होता है ना, वही तो करके आना था, तभी तो पता चलेगा कि शादी में कौन कौन आया है। तो ये सब चीज़ होती है, इनकी फ़ोटो वोटो क्लिक होती हैं, फिर ये लोग निकलते हैं। अब निकलते खाना वाना खा सब खाती, लेकिन इनका जो ध्यान था वो घर में ही था कि क्या पता लड्डू गोपाल सोए कि नहीं, क्योंकि रात हो गई थी। अब जयमाल आठ साढ़े आठ बजे शुरू हुआ, अब इनका सब कुछ होते होते साढ़े नौ बज गए। अब ये परेशान होने लगती हैं कि घर पहुंचते पहुंचते ग्यारह साढ़े ग्यारह बज जाएंगे, क्या पता लड्डू गोपाल को मम्मी ने सुलाया है नहीं सुलाया, अब मैं कैसे बोलूँ कि आप सुला दो, क्या उनकी भी हिम्मत होती है कि नहीं होती। अब ये परेशान हो जाती हैं कि मम्मी लोगों ने भी खाना खाया कि नहीं खाया, ऐसी करके बहुत परेशान हो जाती हैं। अब हस्बैंड से कहती हैं तो हस्बैंड भी कहते हैं, अब उनके भी दोस्त यार मिल गए सब भाई कुटुंब के, तो वो भी बतियाने में लग गए। अब कैसे निकले, निकलते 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 इनको साढ़े दस बज जाते हैं। अब इनकी बेचैनी सी होने लगती है कि वहाँ क्या हो रहा होगा। और यही एक जो जिम्मेदार इंसान होता है ना, उसकी वो रहती भी है कि भाई हमारे घर में बड़े बुज़ुर्ग हैं, हमारे घर में एक बच्चा, बच्चा मतलब लड्डू गोपाल है, उनकी भी जो रूटीन है कि नौ साढ़े नौ बजे दस बजे तक वो उनको शयन करा देती थी, लेकिन अब साढ़े ग्यारह बज गए। अब क्या पता सुलाई भी है मम्मी कि नहीं सुलाई, उनको भूख लगा भी है कि, यही सब चिंता में। और फिर अपने हस्बैंड से कहती हैं, निकलते निकलते फिर उनको वही बहुत लेट हो जाती हैं। अब निकल तो आए, लेकिन <clears throat> उसी चिंता में कि क्या पता लड्डू गोपाल सोए हैं कि नहीं। अब आते आते इनको साढ़े ग्यारह बज जाते हैं, साढ़े ग्यारह बारह का ऐसा टाइम हो जाता है, मतलब आज इतनी रात हो जाती है। बैल बजाती हैं, मम्मी तो सो गई थी लेकिन पापा जी जग रहे थे। पापा जी ने दरवाज़ा खोला इतने में हम लोग आए, मम्मी भी जग गई थी। अब मैं जाके सीधे हाथ मुँह धुल के सीधे मंदिर के पास जाती हूँ कि मेरा लड्डू बैठा होगा। देखी तो लड्डू गोपाल बढ़िया मस्त नींद में सो रहे थे। बहुत मुझे देख के इतनी खुशी हुई, इतनी खुशी हुई कि चलो मेरा लड्डू गोपाल सो गया, अब कोई चिंता नहीं है। और है तो मैंने फिर मम्मी तो जग गई थी, तो मैंने मम्मी से पूछा, मम्मी आप परेशान हो गई ना और सुला सुलाई आप ही सुलाई? बोली कि हाँ बेटा, अब अब मैं आगे हाथ मुँह धुला, बैठ, मैं तुझे एक बात बताती हूँ। तो उनको लगा कि पता नहीं क्या हो गया, तो पहले तो मुझे बुलाया, फिर बाद में मुझे गुस्सा से बोली कि एक बात बता, जब तू जा रही थी तो तू मुझे ये नहीं कह के जा सकती थी कि मम्मी शाम का इनको भोग लगा देना, या कि मुझे लगा कि शायद तू वहाँ पे मंदिर में रख दी होगी लड्डू गोपाल के पास, इसलिए मैंने ध्यान भी नहीं दिया। और है तो मैं बोली, मैं परेशान हो गई, मुझे लगने लगा कि पता नहीं क्या हो गया। मैं बोली कि मम्मी क्या हुआ, कुछ मतलब परेशान हो गई थी, कुछ दिक्कत क्या हुआ था, मतलब किस वजह से आप ऐसे नाराज़ हो रही हैं? तो वो बोली कि ये नाराज़ वाली बात नहीं है, जब तुम जा रही हो इतनी देर के लिए, जब तुमको पता है कि तुमको शादी में जाना है तो तुमको वो व्यवस्था करके जाना चाहिए। तुमको पता है कि मैं उठ नहीं पाती हूँ, मुझे कितनी तकलीफ़ होती है उठने में, चलने में। बोली अरे मम्मी सॉरी, मैं गलती हो गई, ऐसे बहुत वो बोलती हैं अपने साथ से। फिर पूछती हैं कि आखिर बताइए ना आखिर हुआ क्या? तो बोली कि मैं क्या, मुझे तो आश्चर्य हो रहा है। बोली उनकी भी बेचैनी बढ़ रही थी कि आखिर हुआ क्या, बताइए आप। तो वो कहती हैं कि मैं लेटी हुई थी, मैं सो गई थी, मैं इनको खाना दी मतलब ससुर को, और वो भी एक आध रोटी खाई, क्योंकि अब शाम का उनसे भी भोजन नहीं हो पाता, तो वो जो दोपहर में खाती थी एक आध रोटी ही शाम को खाती थी। तो बोली कि मैंने खाया और मेरी नींद लग गई, और है तो इनको खिलाई, और इनको तो जब तक तुम आओगे नहीं तब तक नींद ही नहीं आएगी। अब मैं जैसे ही सोती हूँ और मुझे एकदम से ऐसा लगा कि जैसे कोई बच्चा हो और वो कह रहा है अम्मा भूख लगी है, अम्मा भूख लगी है, ऐसे करके कोई छोटा सा बच्चा हो। लेकिन मुझे एकदम से मैं उठी और मुझे लगा अरे ये बच्चे तो गए हुए हैं, ऐसी भ्रम होगा। अब मैं फिर लेट गई। अब मैं जैसे फिर लेटती हूँ, फिर मुझे आवाज़ आई अम्मा भूख लगी है, अम्मा भूख लगी, ऐसे करके मैं, मुझे तो अब बड़ा वो लगने लगा कि ये मतलब ये भ्रम नहीं है, ये है कोई, मतलब मैंने इनको बुलाया कि सुनो इधर आओ, तो ये ब-, ये भी आए पास में और बोले कि क्या हुआ, आपको चाहिए? तो मैंने बोला नहीं, मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कोई बच्चा बुला, मतलब भूखा हो और कह रहा हो कि अम्मा मुझे भूख लगी है।
तो बोले कि कोई होगा दरवाजे अरवाजे में, बोले कि दरवाजे में इतनी रात में इतना छोटा बच्चा कौन होगा। फिर मुझे एकदम से ध्यान आया कि लगता है पूजा भगवान इनका लड्डू गोपाल के पास कुछ भोजन पानी की व्यवस्था करके नहीं गई है क्या। मैं तुरंत उठती हूँ, हाथ मुँह अच्छे से धुलती हूँ, मंदिर के पास आती हूँ और देखती हूँ कि उनके पास तो कुछ भी नहीं रखा है, वो तो ऐसे ही बैठे हैं जो तुम सुबह भोग लगा दी थी, जो हमने प्रसाद लिया था दोपहर का, वही भोग खाए और वो तो ऐसे ही बैठे हैं। फिर मुझे लगा ये कोई और बच्चा नहीं, ये तो मेरा लड्डू गोपाल, मेरा नंदलाला है जो कि मुझे बुला रहा था कि अम्मा मुझे भूख लगी है। मतलब तब इनको भी ये जो थी पूजा जी, इनको भी इतना वो लगता है, इतना दुख लगता है इस बात का कि बताओ मैं वहाँ पे इतने छप्पन पकवान खा के आई और यहाँ पे मेरा लड्डू गोपाल ऐसे ही रह गया। मेरी कितनी बड़ी गलती हुई कि मैं बना के भी गई लेकिन मैं उसके पास नहीं रख गई। लेकिन फिर बहुत बहुत धन्यवाद देती हैं अपनी माता जी, मतलब सासू माँ का भी, कि उनकी वजह से वो भूखे नहीं रह पाए। और एक बच्चे की बात ही कि जैसे एक माँ नहीं होती तो हमेशा बच्चे जो होते हैं छोटे-छोटे हमेशा दादी या बुआ से जो भी घर में होते हैं उनसे मांग लेते हैं ना कि दादी मुझे खाना दे दो, बुआ मुझे खाना दे दो, मुझे भूख लगी है। इस तरीके से वो भी एक अनुभूति कराई कि मैं हूँ, मतलब जो भगवान जो लड्डू गोपाल से इतना जब हमारा प्रेम हो जाता है, जब इतना भाव मतलब जुड़ जाता है एक दूसरे से रिश्ता, तो ऐसी अनुभूतियाँ होना स्वाभाविक होती है, ऐसी अनुभूतियाँ होती हैं भक्तों को, जैसे कि पूजा जी की सासू माँ को हुई, क्योंकि वो उनको बहुत पूछती थी, मतलब उनकी पूरी ज़िंदगी लड्डू गोपाल की सेवा में उन्होंने लगा दिया था और अब बुजुर्ग हो गई थी, उनका स्वास्थ्य सही नहीं रहता था इस वजह से, लेकिन मन से वो अभी भी लड्डू गोपाल की सेवा करती हैं और जैसे कि ये पूजा जी भी अब करती हैं। तो ऐसी अनुभूति उनके साथ हुई और उन्होंने ये घटना शेयर की। तो ये आश्चर्य वाली बात नहीं है, ऐसी अनुभूतियाँ भक्तों को होती रहती हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट सत्य घटना के साथ। जब तक अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। Thank you so much full watch करने के लिए। राधे राधे।